हाय दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Swamp thing इस सीरीज के बारे में। अब इस सीरीज में आपको तकरीबन दस एपिसोड देखने को मिलते हैं। हर एपिसोड ऑलमोस्ट पैंतालीस मिनट से लेकर करीब एक घंटे के। अब इस सीरीज का रिव्यू करने के पीछे की दो वजह है। वो वजह ये है कि यार बहुत सारे जो मेरे सब्सक्राइबर है, जो मेरे दोस्त लोग हैं, वो लोग बोल रहे थे कि भाई एक कुछ ऐसी सीरीज के बारे में बताओ जिसमें आपको suspense, thrill, mystery, horror elements, यानी कि वो सब कुछ देखने को मिले जो एक परफेक्ट सीरीज में होता है। तो मैं आपको बता दूं कि ये सीरीज अगर आप लोगों ने अभी तक के नहीं देखे तो इस सीरीज को जरूर चेक करना। और उसके अलावा इस सीरीज का रिव्यू करने के पीछे एक और वजह वजह यह है कि पिछले कुछ वीडियोस में काफी लोग मुझे नेगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं, यह है कि भाई तुझे रिव्यू करना नहीं आता। तो मैं उन लोगों को इतना बोलूँ कि यार वाकई में मुझे रिव्यू करना नहीं आता, लेकिन पिछले एक साल से जितना मैं इस चैनल पे मेहनत कर रहा हूँ ना, अगर आप इसकी आधी भी मेहनत करोगे तो वो मैं पहला बंदा होगा जो आपके चैनल को सब्सक्राइब करेगा। उसके अलावा इस शो को Swamp thing को मैंने पिछले साल पूरे दस एपिसोड को एक्सप्लेन किया था। उस टाइम पे मुझे एक्सप्लेन करना भी नहीं आता था, लेकिन मैंने बहुत ही अजीब वे में उसको एक्सप्लेन भी किया है और उसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग चाहो तो उस वीडियो को चेक कर सकते हो। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस सीरीज को आप लोग पूरी तरह से देखना। अगर आपको सीरीज समझ में नहीं आती तब जाके उस वीडियो को जरूर चेक करना। वहां पर जाने के बाद आपको ये सीरीज भी समझ में आ जाएगी और मेरी मेहनत भी साफ समझ में आ जाएगी। तो फिर बात करते हैं सीरीज की। तो सीरीज की कहानी शुरू होती है मरेस लुसियाना से, जहां पर स्वाम यानी कि दलदल में कुछ ऐसी हलचल हो रही है जिसका पता लगाने के लिए वहां पर रहने वाले एक बिजनेसमैन जिसका नाम है एवेरी सोलरलैंड, वो हायर करते एक बायोलॉजिस्ट साइंटिस्ट को जिसका नाम है एलेक हॉलैंड, जिसका यहाँ पर रोल प्ले किया एंडी बिन ने। अब ये कैरेक्टर हमारी सीरीज का एक मेन कैरेक्टर भी है। लेकिन खैर इसी बीच लुइस मैरियाना में कुछ लोग इन्फेक्ट होते हैं एक ऐसे डिजीज से जो उस टाउन के लिए पूरी तरह से नया है, और इसी वजह से सी डी सी यानी कि एपिडेमिक इंटेलिजेंस सर्विस वाले एक डॉक्टर को भेजते हैं जिसका नाम है डॉक्टर एबी आर्केन के भाई पता लगाओ कि वो डिजीज है क्या। लेकिन डॉक्टर एबी आर्केन के साथ एक ट्विस्ट जुड़ा हुआ वो ये है कि डॉक्टर एबी इस टाउन में पहले भी रह चुकी है और उसके साथ कुछ ऐसी चीजें हुई है जिसकी वजह से वो इस टाउन में वापस नहीं आना चाहती, लेकिन मजबूरन अब उसको इस टाउन में आना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर आने के बाद उसको इस डिजीज का पता लगाना है कि भाई ये डिजीज आखिर किस वजह से हो रही है और उसके साथ साथ उसको अपने पास से भी लड़ना है। तो आगे इस सीरीज में क्या कुछ होता है, किस तरीके से ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं और क्या ऐसी चीजें देखने को मिलती है जो आपने इससे पहले किसी भी सीरीज में नहीं देखी होगी, ये सब कुछ जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी पड़ेगी। तो देखिए इस सीरीज के बारे में आपको जितना बोलूंगा ना उतने स्पॉयलर्स निकलेंगे और मैं नहीं चाहता कि इसका कुछ भी स्पॉयलर्स आप लोग को मिले, क्योंकि ये सीरीज डीसी की तरफ से एक ऐसी परफेक्ट सीरीज बन के सामने आई थी जो बहुत कम लोगों ने हमारे इंडिया में देखी है और जिन लोगों ने भी देखी है वो लोग इस सीरीज की बहुत ज्यादा तारीफ की है। खैर बात करते हैं सीरीज के कैरेक्टर्स की। तो देखिए यहाँ पर डॉक्टर एबी आर्कन और एलेक हॉलैंड के अलावा आपको बहुत सारे कैरेक्टर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि लीज, डॉक्टर जेसन वर्ड्रूस, एवेली सुंडरलैंड, मारिया, सोना, बहुत सारे कैरेक्टर जिनको बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पर डेवलप किया है। उसके अलावा इस सीरीज में आपको हॉरर एलिमेंट्स भी देखने को मिलेंगे भाई, और साथ साथ इस सीरीज का वी एफ एक्स बहुत अच्छा है और ऐसा एंटी हीरो देखने को मिलेगा जो दिखने में मॉन्स्टर है, लेकिन जब आप इस सीरीज को देखोगे तो आपको वो कैरेक्टर सबसे ज्यादा पसंद आने वाला है। ऑल्दो यहाँ पर जो Swamp thing यानी कि जो हमारा क्रीचर है उसकी जो पावर्स है उसको यहाँ पर इतना रिवील नहीं किया, लेकिन फिर भी अगर इस सीरीज को आगे बढ़ाते तो हमें वाकई में उसके बारे में और बहुत कुछ यहाँ पे जानने को मिलता है। लेकिन अफसोस जितने भी डीसी फैंस या जितने भी Swamp thing के सीरीज के फैन है उन लोगों के लिए बहुत बड़ी डिसअपॉइंटमेंट ये है कि ये सीरीज आगे कंटिन्यू नहीं होगी, लेकिन शायद फ्यूचर में हमें इसका सीजन टू भी देखने को मिल जाए। उसके बाद इस सीरीज का अगर असली एक्सपीरियंस लेना है तो इसको होम थिएटर में देखो या तो फिर अच्छे हेडसेट भी या तो फिर ब्लूटूथ में देखो, क्योंकि इस सीरीज का जो बी जी एम है वो इतना जबरदस्त है कि आपके रोंगटे खड़े कर देता है। और मैं आपको बता दूं ये कोई छोटा मोटा स्टूडियो नहीं है, डीसी वालों ने सीरीज को बनाया, तो इस वजह से आप लोग समझ सकते हो कि इस सीरीज की जो क्वालिटी है वो कितनी जबरदस्त होगी। आप पूरी तरह से सीरीज में खो जाते हो और आप पूरे दस एपिसोड देख लोगे एक ही दिन में। उसके अलावा सीरीज की सिनेमेटोग्राफी की बात करूँ तो यार हर एक सीन बहुत ही लाजवाब है और जितनी भी चीजें आप सीरीज में देखोगे तो आप इतना ही कह सकते हो वाकई में डीसी वालों ने इस शो में बहुत ही पैसा लगाया है। और अगर इसके जितने भी सी जी आई वर्क है वो बहुत ही अच्छे हैं, कहीं से भी आपको बचकाने लगते नहीं है। और ये शो एक डार्क शो है, इस वजह से इसमें आपको कुछ ऐसी सीन्स देखने को मिल जाएंगे जो छोटे बच्चे या तो फिर बहुत ही एजेड लोग नहीं देख सकते। ऑल्दो ये शो पूरी तरह से फैमिली एंटरटेनिंग शो है, लेकिन कुछ ऐसे सीन्स है जो मैं आपको बोलूंगा कि आप प्लीज छोटे बच्चे और बहुत ही एजेड लोगों के साथ में मत देखना, वरना भाई बहुत ही बुरी हालत हो सकती है उनकी। उसके अलावा आपको यहाँ पर कुछ भी न्यूडिटी के सीन्स देखने को नहीं मिलती। हाँ, हल्का फुल्का एक दो किसिंग सीन्स है, लेकिन वो इतने ज्यादा एग्रेसिव नहीं है कि आप लोग नहीं देख सकते हो। तो कुल मिला के अगर आपको ये शो देखना है तो आप लोग को जरूर देखना। मेरी तरफ से तो मैं इस शो को टेन आउट ऑफ टेन दूंगा। मेकर्स लोग को मैं रिक्वेस्ट बोलूंगा कि भाई प्लीज इसका सीजन टू जरूर लेके आना, क्योंकि ये शो में वो पोटेंशियल है कि आगे चल के बहुत ही जबरदस्त सीरीज बन सकती है और हमें Swamp thing यानी जो हमारा एंटी हीरो है उसके बारे में और भी बहुत कुछ जानना है, जो कि आप लोग की वजह से ही हो पाएगा अगर आप लोग इस सीरीज को कंटिन्यू करोगे तो। तो यार बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगा तो लाइक करना। मुझे पता है कि मैं बहुत ही अजीब तरह से रिव्यू करता हूँ, लेकिन ये मेरा अपना स्टाइल है। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then दुआ में याद रखना। मैं हूँ राशिद शेख और आप सब है आपके ARHAAN ENTERTAINMENT में। तो टिल then bye.